नमस्कार दोस्तों, इस कहानी का शीर्षक है स्नो व्हाइट और सात बौने। इसी तरह की रोचक, मनोरंजक, मनोहरी और नैतिक दृष्टिकोण वाली कहानियों को सुनने के लिए हमारे channel it's story time official को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस को लाइक, कमेंट और शेयर करके हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद। आइए सुनते हैं इस मज़ेदार कहानी को। सदियों पहले की बात है, एल्डोरिया नाम के एक राज्य में एल्डेनोर नाम के राजा और अमारा नाम की रानी राज किया करते थे। दोनों ही अपनी प्रजा का खूब ध्यान रखते थे और दोनों ही बड़े साफ दिल के और बहुत ही नेक थे। उनकी जिंदगी में बस एक ही कमी थी कि उनकी कोई संतान नहीं थी। रानी अमारा को काफी समय से एक ही बात की इच्छा थी कि उनकी एक बेटी हो जो सबसे सुंदर और प्यारी हो। वो रोज ईश्वर से इस इच्छा को पूरा करने के लिए प्रार्थना किया करती थी। कुछ सालों बाद रानी की ये इच्छा भी पूरी हो जाती है और वो एक सुंदर सी बेटी को जन्म देती है जिसका नाम वो स्नो व्हाइट रखती है। इस बात की खबर जल्द ही पूरे राज्य में फैल जाती है और सभी जगह इस बात की ढेर सारी खुशियां मनाई जाती हैं, लेकिन ये खुशियां ज्यादा दिनों तक रहने वाली नहीं थी। बेटी के जन्म के कुछ दिनों बाद एक दिन जब राजा और रानी कुछ दिनों के लिए जंगल में घूमने जाते हैं तो वहां उनकी मुलाकात सेराफिना नाम की एक महिला से होती है जो असल में एक दुष्ट जादूगरनी थी। कुछ दिनों बाद वो जादूगरनी मौका लगते ही रानी अमारा को अपने जादू से एक चिड़िया बना देती है और उसे अपने पास एक पिंजरे में कैद कर लेती है। रानी के अचानक लापता हो जाने से राजा को लगता है कि रानी की मृत्यु हो चुकी है। इस बात से राजा बहुत दुखी हो जाते हैं और वो उस जंगल से वापस अपने राज्य लौट जाते हैं। कुछ दिन अकेले अपनी बेटी की देखभाल करने के बाद राजा एल्डेनोर स्नो व्हाइट की परवरिश और देखभाल के लिए दोबारा शादी करने का फैसला करते हैं और जल्द ही कैलिस्टा नाम की एक महिला के साथ शादी कर लेते हैं। लेकिन राजा एल्डेनोर जिससे शादी करते हैं वो असल में वही दुष्ट जादूगरनी सेराफिना होती है जिसने रानी अमारा को अपने जादू से एक चिड़िया में बदल दिया था और अपने पास कैद करके रखा हुआ था। वो दुष्ट जादूगरनी अपने जादू से अपना रूप बदलकर कैलिस्टा बनकर राजा एल्डेनोर के साथ शादी कर लेती है। शादी होने के बाद कैलिस्टा उस चिड़िया को जो कि रानी अमारा थी उसे भी अपने साथ महल में ले आती है।
स्नो व्हाइट उस चिड़िया को देखकर बहुत खुश होती है और स्नो व्हाइट कैलिस्टा से उस चिड़िया को अपने पास रखने की जिद करने लगती है। स्नो व्हाइट की बात सुनकर पहले तो कैलिस्टा उसे मना करती है, लेकिन राजा एल्डेनोर की वजह से कैलिस्टा को उस चिड़िया को स्नो व्हाइट को देना पड़ता है। इस बात से अनजान कि वो चिड़िया असल में स्नो व्हाइट की असली माँ है, स्नो व्हाइट उसे बहुत ही लाड़ प्यार से अपने पास रखती है। इधर कैलिस्टा स्नो व्हाइट की खूबसूरती से बहुत जलती थी। वो चाहती थी कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा खूबसूरत वही लगे। उसके पास एक जादुई आईना था जिससे वो हर रोज पूछा करती थी कि सबसे सुंदर कौन है। हर बार आईना जवाब देता था, रानी कैलिस्टा आप तो सुंदर है ही, लेकिन स्नो व्हाइट आपसे भी ज्यादा सुंदर है। हर बार आईने का ये जवाब सुनकर कैलिस्टा को बहुत गुस्सा आता था। एक दिन कैलिस्टा फैसला कर लेती है कि वो स्नो व्हाइट को मार देगी। इसके लिए वो एक मंत्री को बुलाती है और उससे कहती है, जाओ जाकर स्नो व्हाइट को मार डालो। रानी कैलिस्टा की बात सुनकर मंत्री डर जाता है, मगर कैलिस्टा से कुछ भी कहे बिना वहां से चले जाता है और वो स्नो व्हाइट को जंगल में ले जाता है। वहां वो स्नो व्हाइट को सारी बातें बताता है और उसे वहां से भाग जाने के लिए कहता है। ये सब सुनकर स्नो व्हाइट दुखी हो जाती है और वहां से भाग जाती है। इसके बाद मंत्री वापस महल आकर रानी कैलिस्टा से झूठ बोल देता है कि उसने स्नो व्हाइट को मार दिया है। मंत्री की बात सुनकर दुष्ट जादूगरनी रानी बहुत खुश हो जाती है। दूसरी तरफ स्नो व्हाइट जंगल में भटक ही रही होती है कि उसकी नजर एक छोटी सी झोपड़ी पर पड़ती है। वो उस झोपड़ी के अंदर चली जाती है। वहां वो देखती है कि बहुत छोटी छोटी सात प्लेट लगी हुई हैं और उनमें कई तरह के भोजन परोसे रखे हुए हैं। स्नो व्हाइट को काफी भूख लग रही होती है तो वो एक एक करके हर प्लेट से थोड़ा सा भोजन खा लेती है और फिर उसकी नजर वहां लगे सात बेड्स पर पड़ती है तो वो आराम करने का सोचकर एक बेड पर लेट जाती है। लेटे लेटे उसे नींद आ जाती है और वो सो जाती है। थोड़ी देर बाद वहां सात बौने आते हैं। उन्हें अंदाजा लग जाता है कि वहां कोई आया हुआ है। जैसे ही उनकी नजर स्नो व्हाइट पर पड़ती है, उसकी खूबसूरती देख बौने उसे देखते ही रह जाते हैं। तभी उन बौनों की फुसफुसाहट से स्नो व्हाइट की नींद खुल जाती है और वो उनसे डरते हुए बौनों को सारी बातें बता देती है। बौने उसकी बात सुनकर चौंक जाते हैं और स्नो व्हाइट से कहते हैं, अगर तुम हमारे लिए अच्छा खाना बनाओगी और हमारे घर का ख्याल रखोगी तो तुम हमारे साथ रह सकती हो। बौनों की बात सुनकर स्नो व्हाइट उनकी बात मान लेती है और फिर वो उन सात बौनों के साथ जंगल में उस छोटी सी झोपड़ी में रहने लगती है।
इधर महल में एक दिन वो दुष्ट जादूगरनी रानी कैलिस्टा फिर से अपने जादुई आईने से पूछती है कि आईने, बताओ मुझे कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा सुंदर कौन है। आईने से सवाल पूछकर इस बार कैलिस्टा ये सोचकर बहुत खुश होती है कि स्नो व्हाइट के मरने के बाद अब आईना सिर्फ उसी का नाम लेने वाला है, लेकिन अफसोस ऐसा कुछ नहीं होता है। आईना जवाब देते हुए कहता है, रानी कैलिस्टा आप तो सबसे सुंदर हैं ही, लेकिन आपसे भी सुंदर है स्नो व्हाइट। आईने का जवाब सुनते ही रानी कैलिस्टा हैरान रह जाती है और सारी बात समझ जाती है कि मंत्री ने उसे धोखा दिया है। रानी कैलिस्टा तुरंत आईने से पूछती है कि स्नो व्हाइट कहाँ है। इस पर आईना रानी कैलिस्टा को बताता है कि स्नो व्हाइट जंगल में एक झोपड़ी में बौनों के साथ रह रही है। आईने की बात सुनने के बाद दुष्ट जादूगरनी रानी कैलिस्टा एक योजना बनाती है। वो जादू से एक जहरीला सेब बनाती है और उसे स्नो व्हाइट को खिलाकर उसे हमेशा के लिए सुलाने का सोचती है। वो अपने जादू से अपना रूप बदलकर स्नो व्हाइट के पास पहुंचती है और स्नो व्हाइट को सेब खरीदने को कहती है और खरीदने से पहले उसे चखने के लिए वही जहरीला सेब दे देती है। स्नो व्हाइट उस दुष्ट जादूगरनी रानी कैलिस्टा को बूढ़ी औरत समझकर मना नहीं कर पाती है और वो जहरीला सेब चख लेती है। सेब चखते ही स्नो व्हाइट की तबीयत बिगड़ने लगती है और इसी बीच वो दुष्ट जादूगरनी अपने असली रूप में आ जाती है और स्नो व्हाइट के सामने हंसने लगती है। स्नो व्हाइट अपनी सौतेली माँ को देखकर हैरान रह जाती है और गहरी नींद में चली जाती है। कुछ समय बाद ही वहां बौने आ जाते हैं और वहां स्नो व्हाइट को जमीन पर पड़ा हुआ देखकर बहुत दुखी होते हैं। वो सोचते हैं कि स्नो व्हाइट हमेशा के लिए उन्हें छोड़कर चली गई है। इसके बाद वो उसे दफनाने का सोचते हैं, लेकिन ऐसा करने का उनका मन नहीं मानता और वो स्नो व्हाइट को एक शीशे के ताबूत में रख देते हैं। तभी वहां राजा एल्डनोर के दोस्त का एक बेटा, जो कि एक राजकुमार था, वो आता है। वो स्नो व्हाइट को देखकर चौंक जाता है और बहुत दुखी होता है। वो बौनों से स्नो व्हाइट के बारे में सब कुछ पूछता है और फिर दुखी होकर स्नो व्हाइट को ताबूत समेत अपने साथ ले जाने की इजाजत मांगता है। ये सुनकर सारे बौने दुखी हो जाते हैं। वो ताबूत का शीशा खोलते हैं और फिर वो राजकुमार स्नो व्हाइट पर प्यार जताते हुए उसके हाथों को चूमता है। इतने में ही स्नो व्हाइट को होश आ जाता है और वो सबको अपने सामने देखकर उसके साथ हुई सारी घटनाएं बताती है। स्नो व्हाइट की बात सुनकर सब समझ जाते हैं कि दुष्ट जादूगरनी सौतेली माँ की वजह से ही ऐसा हुआ है।
इसके बाद वो सातों बौने जादूगर बनकर राजा के दरबार में पहुंचते हैं और राजा एल्डनौर से कहते हैं कि उन्हें पता है कि रानी कैलिस्टा को खूबसूरत बनने का शौक है, वो उन्हें सबसे ज्यादा खूबसूरत बना सकते हैं, लेकिन इसके लिए राजा और रानी दोनों को उनके साथ चलना होगा। रानी और राजा उनके साथ चल पड़ते हैं और जैसे ही रानी पर सूरज की किरणें पड़ती हैं वो अपनी असली दुष्ट जादूगरनी वाले रूप में आ जाती है। उसी वक्त वहां स्नो व्हाइट और राजकुमार भी पहुंच जाते हैं। स्नो व्हाइट को देखते ही राजा एल्डनौर बहुत खुश हो जाते हैं। फिर वो सभी राजा एल्डनौर को सारी बातें बताते हैं और फिर बौने अपनी शक्तियों से जादूगरनी के जादू को खत्म कर देते हैं। जादू के खत्म होते ही चिड़िया बनी असली रानी अमारा भी अपने असली इंसानी रूप में आ जाती है। राजा एल्डनौर और स्नो व्हाइट रानी अमारा को देख बहुत खुश होते हैं और फिर राजा एल्डनौर दुष्ट जादूगरनी को बंदी बनाने का आदेश दे देते हैं। इसके बाद राजा एल्डनौर और रानी अमारा खुशी खुशी उनकी बेटी स्नो व्हाइट और राजकुमार के विवाह का आयोजन करते हैं और बौनों को तोहफे देते हैं और इसी तरह फिर सभी खुशी खुशी रहने लगते हैं। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि मनुष्य की असली सुंदरता उसके विचारों, भावनाओं और व्यवहार में होती है। बाहरी रूप रंग समय के साथ बदल सकता है, लेकिन एक अच्छा दिल, सच्चाई और दया स्थायी होती है। अगर कोई व्यक्ति अंदर से अच्छा है तो वो दूसरों के साथ प्रेम, सम्मान और ईमानदारी से पेश आता है। ऐसी सुंदरता को देखकर लोग आकर्षित होते हैं और उसे हमेशा याद रखते हैं। इसीलिए हमें हमेशा अपनी आंतरिक सुंदरता को निखारने की कोशिश करनी चाहिए। कहानी समाप्त। धन्यवाद।